दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी पाने के लिए YouTube channel all about medicine को Subscribe करें और साथ ही बेल आइकन दबाएं जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel all about medicine में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे clobetasol cream के बारे में, यह किन किन स्किन प्रॉब्लम्स में यूज ली जाती है, साथ ही इसकी side effects और warnings क्या है, और ये गोरेपन के लिए बेहतरीन प्रयोग में लाई जाने वाली दवा है, परंतु इसके डेंजरस सच के बारे में, क्या गोरेपन के साथ ये परेशानी लेके आती है, इन सभी बातों को जानेंगे इस वीडियो में। इसलिए इस वीडियो को पूरा देखें जिससे कोई भी जानकारी नहीं छूटे। मैं हूं आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel all about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेडिटॉक की इस सीरीज में आपका स्वागत है। clobetasol propionate एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड है जो वेरियस स्किन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। आपको ये नाम नया नया लग रहा होगा, इसलिए सबसे पहले इसकी ब्रांड्स के बारे में जानते हैं जिससे आप इससे फेमिलियर हो जाएं। यह टेनोवेट, क्लोनेट, लोबेट, क्लोप ई, डर्मोवेट आदि ब्रांड नेम से मार्केट में अवेलेबल है और ये अपने जेनरिक नाम clobetasol propionate से भी आसानी से मिल जाती है। अब इसकी यूज़ के बारे में जानते हैं। क्लोबेटासोल जो क्रीम है कई प्रकार की स्किन प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है, जैसे एक्जिमा। इस बीमारी में स्किन पर इन्फ्लामेशन होता है, सूजन सी आ जाती है, स्वेलिंग हो जाती है और स्किन रेड हो जाती है, साथ ही उस पर खुजली होने लगती है। इसे ठीक करने के लिए क्लोबेटासोल जो क्रीम है उसका प्रयोग लिया जाता है। साथ ही हर्पीज लिबिलियासिस नाम की बीमारी होती है जिसपे स्किन पर होने वाले जो ब्लिस्टर्स हैं, छोटे छोटे सोर्स हैं, वो जिसको आप स्किन पर भी देख रहे हैं, उस प्रकार की जो ब्लिस्टर है उसको भी ठीक करने के लिए इस क्रीम का प्रयोग में लिया जाता है। साथ ही यदि किसी मरीज को स्किन पर चकते हो गए हैं और वो चकते लाल हैं और उस पर खुजली हो रही है तो उसे भी ठीक इस क्रीम से किया जा सकता है। पुरुषों के और महिलाओं के गुप्तांगों पर कई बार चकते हो जाते हैं और जिन पर छोटे छोटे ब्लिस्टर्स दाने जैसे दिखाई देते हैं उन पर खुजली भी होती है, उसे ठीक करने के लिए भी क्रीम बहुत ही उपयोगी है और सभी प्रकार की जो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स है उसे इस क्रीम द्वारा ठीक किया जा सकता है। साथ ही सिर में जो बालों के बीच सफ़ेद चकते हो जाते हैं, कई बार कई बार निशान हो जाते हैं उस और कुछ समय बाद जो पर्टिकुलर चकते के निशान है उससे बाल हट जाते हैं। उस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए, उस कंडीशन से निजात पाने के लिए भी clobetasol propionate cream का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, यदि किसी व्यक्ति को छोटे कीड़े ने काट लिया है और उस कीड़े से होने से कुछ घाव हो गया है तो उस घाव को ठीक करने के लिए भी ये क्रीम उपयोगी है। यदि किसी की स्किन पर छोटे छोटे दाने हो गए हैं और वहाँ पे इचिंग हो रही हो जिसकी पिक्चर आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, तो उसको भी ठीक करने के लिए इस दवा का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, इन सभी यूजेस के अलावा clobetasol propionate cream का प्रयोग स्किन के रंग को साफ करने के लिए भी किया जाता है। यदि किसी के रंग सांवला है या डार्क स्किन है, किसी व्यक्ति या पुरुष या महिला कोई भी हो, उसकी स्किन को साफ करने के लिए, उसे गोरा बनाने के लिए इस क्रीम का प्रयोग किया जाता है। यदि इस क्रीम का रेगुलर प्रयोग किया जाए कुछ लिमिटेड समय के लिए तो स्किन का रंग साफ हो जाता है। परंतु गोरेपन के साथ दोस्तों ये क्रीम बहुत सी परेशानी लेकर आती है, जिसे हम इस वीडियो के अंत में जानेंगे। और इस क्रीम के side effects को पहले जान लेते हैं, इसके क्रीम के साइड इफेक्ट और warnings क्या है। जैसे यदि किसी पेशेंट को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो उसे बर्निंग सेंसेशन स्किन पर लगेगा, जलन सी महसूस होगी, साथ ही खुजली बढ़ जाएगी, इरिटेशन सा होगा, ड्राइनेस लगेगा स्किन पर, रेडनेस बढ़ सकती है। ये कंडीशन या इसके अलावा भी कोई अनवांटेड कंडीशन आपको लगे तो तुरंत ही दवा का एप्लीकेशन बंद करें और अपने डॉक्टर से बताएं, जिससे आपको फर्दर ट्रीटमेंट दिया जा सके। कुछ सावधानी है इस क्रीम के लिए। सबसे पहली जो खास सावधानी है, आपको ये ध्यान रखना है, यदि प्रेग्नेंट वुमन है तो उसको इस क्रीम का प्रयोग कभी नहीं करना है, या प्रेगनेंसी प्लानिंग कर रहे हैं, सून प्रेग्नेंट हो रहे हैं तो उसे इस क्रीम का प्रयोग नहीं करना है। यदि स्किन पर कहीं पे भी कट लगा हुआ है, कोई खून आ रहा है, तो उस पर भी इस क्रीम का प्रयोग नहीं करना है। और ख़ास तौर से छोटे बच्चों में इस क्रीम का कभी भी डॉक्टर के एडवाइस के बगैर आप प्रयोग नहीं करेंगे। ये कुछ सावधानियां हैं इसके बारे में। और दोस्तों अब मैं बता रहा हूं जो ये क्रीम है क्लोबेटासोल, गोरेपन के साथ में क्या-क्या परेशानियां लेके आती है। यदि इस क्रीम को आप लंबे समय तक लगाते हैं तो आपकी स्किन को ये पतला कर देती है, जिससे कि स्किन आसानी से टूट जाती है, आसानी से क्रैक हो जाती है, वो छिल जाती है, जिससे उसमें आसानी से घाव बन जाते हैं। और कई बार तो उनकी जो नसें हैं अंदर वाली वो भी दिखने लग जाती है, इतनी पतली स्किन हो जाती है। इससे आपको एक्ने भी हो सकते हैं, कील मुहासे हो सकते हैं इसके ज़्यादा यूज से। और बल, बहुत ही ज़्यादा लंबे समय तक प्रयोग करने पर आपको ब्लड प्रेशर की शिकायत रह सकती है, हाइपरटेंशन, ब्लड प्रेशर हाई रह सकता है, ब्लड शुगर जो है वो भी आपका डिस्टर्ब हो सकता है। साथ ही स्ट्रेच मार्क जो होते हैं स्किन पर वो हो सकते हैं और परमानेंट स्ट्रेच मार्क हो सकते हैं, जिससे आप कभी भी नहीं हटा पाएंगे। दोस्तों इसकी ये बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट है, आ, मतलब इसके एडवर्स इफेक्ट बोल सकते हो वो है। तो इस क्रीम को आप लिमिटेड टाइम ऑफ पीरियड के लिए भी यूज़ लें, जितना आपको डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया है उतने समय के लिए इसको प्रयोग में लें। ऐसा नहीं कि आपकी स्किन का कलर लाइट होते जा रहा है और आप कंटिन्यू इसको यूज़ करे जा रहे हैं तो आपको इन सभी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। ये क्रीम नो डाउट बहुत ही अच्छी यूज़फुल क्रीम है, स्टेरॉइड क्रीम है, आपको इसको प्रयोग में लाने में कोई हिचकिचाहट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है। लेकिन अगर लंबे समय तक आप यूज़ लेते हैं और साथ ही जो सावधानी मैंने बताई ये नहीं रखते हैं तो पक्का ही पक्का आपको ये नुकसान करेगी। दोस्तों इसलिए दवाओं के यूज़ में बहुत ही ज़्यादा सावधानी बरतें।
ये वीडियो मैंने बनाया था clobetasol propionate cream के बारे में। इसे पसंद आया हो तो Like करें, ज़्यादा से ज़्यादा Share करें और अभी तक आपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe का रेड बटन दबा के इसे Subscribe करें और साथ ही पास में दिया गया बेल आइकन दबाएं जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन दवाओं के बारे में मिलते रहे। आप थे अपने दोस्त मोहित दादीज के साथ और देख रहे थे अपना YouTube channel all about medicine. Thank you friends, take care and be careful about medicine uses.